हर रोज एक नई कहानी देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।
प्रियल को हमेशा ही अपने चेहरे पर दानों की शिकायत रहती थी और उसका चेहरा हमेशा ही दानों से भरा रहता था। समय बीतता है और एक दिन जब वो अपने कॉलेज से अपनी सहेली के साथ घर की तरफ आ रही थी तो उसकी सहेली सोनालिका कहती है,
आज भी वही हुआ तेरे साथ जो हमेशा होता है। तू कब तक सिंगल रहेगी यार?
क्या मतलब है तेरा, साफ बोल।
तेरी तो किस्मत ही खराब है प्रियल, आज भी केतन ने तुझे नजर उठाकर भी नहीं देखा। वैसे अच्छा भी है कि नहीं देखा, वरना तेरी ये टैन स्किन और ये छोटे छोटे दाने नोटिस कर लेता।
तू मेरी सहेली है या मेरी दुश्मन जो ऐसे बोल रही है?
मुझे तो लगता है प्रियल तू यही सब करती रह जाएगी और कोई सुंदर सी लड़की तेरे केतन को तुझसे चुरा कर ले जाएगी।
यार तू तो मेरी सहेली है ना, तू तो ऐसा मत बोल। तेरे कहने से मैं अच्छी डाइट ले रही हूँ, महंगी क्रीम लगाती हूँ और अच्छा बढ़िया फेशियल करवाती हूँ। अब भी ये सब ऐसा ही है तो तू बता मैं क्या करूँ?
वही कर जो आंटी तुझे करने को बोलती है।
क्या पहेली मत दे, साफ बोल।
अरे जब तेरी माँ तुझे कई बार बोल चुकी है मुल्तानी मिट्टी लगा कर देख, तो एक बार लगा कर क्यों नहीं देखती है? क्या पता तेरी स्किन ठीक हो जाए। तू नहीं चाहती क्या कि तू और सुंदर दिखे और केतन खुद आकर तुझसे बात करे? लगा ले मिट्टी।
छी, आज बोल रहे हो मिट्टी लगा लो, कल को बोलोगे गोबर लगा लो, ऐसे थोड़ी होता है। चल तू कह रही है तो आज से एक हफ्ता लगा कर देखूंगी।
देख, बड़े बूढ़ों पर अच्छे और बढ़िया नुस्खे होते हैं, एक बार ट्राई करके देख ले। अब केतन चाहिए तो इतनी मेहनत तो करनी पड़ेगी ना।
हाँ बाबा, बोल तो दिया, आज ही माँ से बोलती हूँ मुझे मुल्तानी मिट्टी लगा दे, पर बस एक हफ्ता, अगर फर्क नहीं आया तो बंद कर दूंगी।
प्रियल इतना कहकर घर की ओर निकल जाती है और घर आकर अपनी माँ सौभाग्या से कहती है,
माँ सुनो, आप कह रही थी ना मैं अपने चेहरे पर मुल्तानी मिट्टी लगा कर देखूं, शायद उससे मेरे दाने चले जाएं और मेरी स्किन भी चमक जाए। चलो लगा दो, मैं तैयार हूँ।
अब अचानक क्या हो गया तुझे, कैसे अकल आ गई? पर अब तुझे इंतजार करना पड़ेगा। ये मिट्टी ऐसे नहीं लगती, मैं भिगो कर रख देती हूँ, गुलाब जल डालकर शाम को लगाऊंगी।
सौभाग्या इतना कहकर मुल्तानी मिट्टी गुलाब जल में डालकर भिगो देती है, जिसके बाद शाम के समय वो प्रियल के चेहरे पर उसे लगा देती है। तभी उसका भाई आकर कहता है,
अरे ये नायक का अनिल कपूर मुल्तानी मिट्टी में सना हुआ हमारे घर पे क्या कर रहा है?
हम्म हम्म हम्म।
लो जी, अब तो तुषार कपूर भी आ गया इसमें। Worst acting award goes to Miss Pariyal.
चुप कर, शरारत मत कर, अपनी बहन को तंग मत कर, नहीं तो दो थप्पड़ मारूंगी। और तू प्रियल, बोलियो मत वरना पैक फट जाएगा।
चलो लेडीज, आप दोनों ये अपने पार्लर का काम चालू रखो और मैं जा रहा हूं अपने कमरे में आराम करने। वो क्या है ना, मैं अपने बेड को ज्यादा देर तक इंतजार नहीं करा सकता।
पीयूष इतना कहकर अपने कमरे में चला जाता है और प्रियल उसे कोई जवाब ना देते हुए मन में कहती है,
कुत्ते मेरे मुंह पर ये मुल्तानी मिट्टी ना लगी होती फिर तुझे बताती, अगर मैं बोलूंगी तो मेरा फेस खराब हो जाएगा, इसलिए तुझे माफ किया। ये कितनी खिंच रही है, एक काम करती हूँ, जीभ लगाकर थोड़ी गीला कर लेती हूँ चेहरे को।
सौभाग्या भी रसोई के काम करने रसोई में चली जाती है और प्रियल जीभ से होठों के पास वाली मिट्टी को चाट कर कहती है,
वाह कितना बढ़िया स्वाद है इसका, आनंद आ गया। थोड़ी और चाट लेती हूँ जहां तक मेरी जीभ जाए।
इतना कहकर प्रियल अपने चेहरे से ही सूखी मिट्टी की परत उतार कर खाने लगती है और इस तरह प्रियल को मुल्तानी मिट्टी खाने की आदत पड़ती है। अब प्रियल उसे खाती भी और लगाती भी। अब प्रियल सोते जागते, कॉलेज से आते जाते हमेशा मुल्तानी मिट्टी अपने मुंह में रखती। ऐसे ही एक दिन जब वो अपनी सहेली के पास कॉलेज में आती है तो उसकी सहेली कहती है,
जी क्या मैं दो मिनट आप दोनों को परेशान कर सकता हूँ?
हाँ बोलिए ना जीजू, I mean Ketan, बोलो क्या कहना है?
दरअसल मुझे परियल से बात करनी है। बात यह है कि परियल, मैं कुछ दिनों से तुमको नोटिस कर रहा हूँ, तुम सच में बहुत सुंदर हो। क्या तुम ऐसा डेट पर चलना पसंद करोगी?
हाँ हाँ क्यों नहीं केतन।
प्रियल जैसे ही जवाब देती है, केतन की नजर मिट्टी खाने के कारण सफेद पड़े उसके दांतों, जीभ और होठों पर जाती है, जिसे देखकर वो कहता है,
ए, गुटखा खाने से लाल मुंह और दांत तो होते देखे हैं, पर सफेद छी। एक काम करते बहन, अगले जन्म में चलते हैं, मैं फिर कभी तुमसे जरूर पूछूंगा। बाय।
अरे केतन सुनो तो मेरी बात।
केतन ये बोलकर वहां से निकल लेता है, जिसके बाद प्रियल उदास होकर अपने घर आती है और ऐसे ही मुल्तानी मिट्टी खाना जारी रखती है। वो रोज मिट्टी खाया करती, कभी सूखी तो कभी भीगी हुई। लेकिन एक दिन उसकी माँ उसे मिट्टी खाते देख लेती है और उसके पास आकर कहती है,
अरे शर्म कर, छोटी नहीं है अब तू, बड़ी हो गई है। ये कोई उम्र है तेरी मिट्टी खाने की? जा इसे थूक करा।
हम्म हम्म।
हाय राम रे, कीड़े पड़ जाएंगे तेरे पेट में, पूरा मुंह भर कर बैठी है ये लड़की। जा थूक के आ।
प्रियल अपनी माँ की बात मानकर मिट्टी थूक आती है, लेकिन खाना नहीं छोड़ती। तभी एक दिन कहीं से उसे पता चलता है कि अगर मुल्तानी मिट्टी को आग पर सेक कर खाया जाए तो उसका स्वाद और भी ज्यादा लजीज आता है। जिसके बाद वो चुपके से रात को रसोई में जाती है और गैस ऑन करके उस पर मिट्टी का एक बड़ा सा टुकड़ा रखती है, लेकिन अचानक ही वो टुकड़ा फटने लगता है और उसके टुकड़े पूरी रसोई में बिखर जाते हैं। ये देखकर वो डरते हुए कहती है,
हाय राम ये क्या हो गया, पूरी रसोई में टुकड़े फैल गए।
जिसके बाद प्रियल बची हुई मिट्टी को हाथ लगाती है। वो थोड़ी गर्म होती है और उसका हाथ हल्का सा जलता है। वो फूंक मारकर जैसे ही जीभ पर उस टुकड़े को रखती है तो उसकी जीभ पर वो टुकड़ा चिपक जाता है और उसकी थोड़ी सी जीभ भी जल जाती है, जिस वजह से वो चीखती है।
आई माँ।
उसकी आवाज सुनकर सौभाग्या और पीयूष वहां आकर रसोई का और उसका हाल देखकर कहते हैं,
देख लिया माँ, आपकी लाडली लड़की ने अपना और रसोई का क्या हाल कर दिया।
अरे हद होती है मुल्तानी मिट्टी खाने की, इतनी भी क्या आदत की रसोई का खुद का सत्यानाश कर दिया। चल पीयूष, तू जा अपनी बहन को लेकर कमरे में, मैं इसका फैलाया हुआ रायता साफ कर दूं।
पीयूष प्रियल को कमरे में ले जाता है और उसकी जीभ पर जेल ट्यूब लगाता है, जिसके बाद प्रियल दो दिन तक ठीक से बोल तक नहीं पाती। ठीक होने के बाद वो अपनी माँ के पास आकर कहती है,
माँ, जब मैंने मुल्तानी मिट्टी चेहरे पर लगाई तो मेरा इसको खाने का मन किया, लेकिन ये मेरे फेस के लिए बहुत फायदेमंद है, तो मैं ऐसा क्या करूं जो मैं इसे लगा भी लूं अपने चेहरे पर और इसे खाने का मन भी ना करे।
बस इतनी सी बात। एक काम कर, कॉस्मेटिक की शॉप पर जा और जाकर वहां से मुल्तानी मिट्टी का फेस पैक लिया, तुझे खाने का भी मन नहीं करेगा और स्किन भी तेरी अच्छी रहेगी।
अपनी माँ की बात मानकर प्रियल कॉस्मेटिक की दुकान से फेस पैक लेकर घर आती है, जो कि मुल्तानी मिट्टी का फेस पैक था, और उसे चेहरे पर लगाने के बाद मन में कहती है,
खुशबू तो मस्त मुल्तानी मिट्टी की आ रही है, जरा फिर से जीभ लगाकर इसका टेस्ट भी देखती हूँ, किसी को क्या पता लगेगा, थोड़ा सा ट्राई करना तो बनता है ना बॉस।
इतना कहकर प्रियल जैसे ही जीभ लगाकर पैक का टेस्ट चेक करती है तो तुरंत थूक कर अपने मन में कहती है,
या तू कितना कड़वा टेस्ट है इसका, पर यार यही सही है तेरे लिए, मुल्तानी मिट्टी भी होने का झंझट भी खत्म और इसे तो खाने का मन भी नहीं कर रहा है, अब मेरा फेस भी खराब नहीं होगा।
इतना कहकर प्रियल अब हफ्ते में दो बार मुल्तानी मिट्टी का फेस पैक लगाने लगती है, जिसके कुछ वक्त बाद उसे केतन से भी अच्छे और सुंदर लड़के के साथ डेट पर जाने का मौका मिलता है और वो अपनी जिंदगी खुशी से जीती है। मुल्तानी मिट्टी का जो फायदा हमें पता था हमने आपको बता दिया। इसका कोई और भी फायदा होता है जो आप लोगों को पता है तो आप हमें बताइए।
दोस्तों, अगर आपको ये कहानी पसंद आई तो इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कि कहानी में आपको सबसे अच्छा क्या लगा।